दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अकाउंट्स की जॉब की इंटरव्यू में टैली सॉफ्टवेयर से रिलेटेड, अकाउंट से रिलेटेड और टैक्सेशन से रिलेटेड जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आज की इस वीडियो में हम 10 ऐसे most important advance level questions के बारे में बात करेंगे जो अक्सर अकाउंट्स की जॉब की इंटरव्यू में पूछे ही जाते हैं। तो दोस्तों अगर आप एक नए अकाउंटेंट हो या आपकी अकाउंटिंग की जॉब लगने वाली है तो आज की इस वीडियो को आपको एंड तक कंप्लीट जरूर देखना चाहिए, क्योंकि आज की इस वीडियो से आपको कुछ जरूर नया सीखने को मिलेगा। वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके भी ज़रूर बताना। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना भी मत भूलना। तो दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लेना, क्योंकि हम आगे भी आपके लिए इसी तरीके की प्रैक्टिकल वीडियो टैली सॉफ्टवेयर और बीजी सॉफ्टवेयर से रिलेटेड लाते रहेंगे। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और आप सभी दोस्तों का हमारे YouTube channel smart accounting RSNR पे बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन भी टैली सॉफ्टवेयर में जीएसटी टैक्स लेजर का ग्रुप क्या होता है? यानी कि जब हम टैली सॉफ्टवेयर में या किसी भी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में जीएसटी टैक्स का जब हम लेजर क्रिएट करते हैं तो उसका ग्रुप का सिलेक्शन क्या होता है? तो दोस्तों जैसे कि हम टैली सॉफ्टवेयर की बात करें तो हम जैसे क्रिएट पे जाते हैं, लेजर पर जाते हैं और यहाँ पर हम एक लेजर बनाते हैं। जैसे कि हमने एक लेजर क्रिएट किया है सीजीएसटी टैक्स के नाम से। तो अब बात आती है अंडर ग्रुप के बारे में। तो ये जो सीजीएसटी टैक्स का जो लेजर हमने बनाया है इसका ग्रुप का सिलेक्शन इसमें से क्या रखेंगे? तो दोस्तों इसका सही आंसर है हम ग्रुप रखेंगे ड्यूटीज एंड टैक्सेस। और ड्यूटीज एंड टैक्सेस पर इंटर प्रेस करेंगे तो उसके बाद में हमारे से एक ऑप्शन और पूछा जाता है भी type of duties and taxes. तो इसमें हम सेलेक्ट करते हैं सीजीएसटी को। सीजीएसटी को सिलेक्ट करेंगे तो उसके बाद भी फिर हमारे से टाइप टैक्स पूछा जाता है भी किस टाइप के टैक्स का लेजर आप क्रिएट कर रहे हो। तो हम सीजीएसटी का टैक्स लेजर बना रहे हैं तो इसलिए हम सेलेक्ट करेंगे यहाँ से सेंटर टैक्स को। अगर हम बना रहे हैं एसजीएसटी टैक्स को तो वहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे स्टेट टैक्स को। अगर हम आईजीएसटी टैक्स का लेजर बना रहे हैं तो उस कंडीशन में हम इंटीग्रेटेड टैक्स को सिलेक्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर दोस्तों सेकंड है, अगर हमारी कंपनी द्वारा किसी जीएसटी रजिस्टर्ड कंपनी को टैक्सेबल सामान बेचा जाता है तो उस कंपनी के उस इनवॉइस की डिटेल को जीएसटी की कौन सी रिटर्न में दिखाया जाता है? तो दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा, हम इसको प्रैक्टिकल तरीके से समझते हैं। अब जो क्वेश्चन जो पूछा गया भी अगर हमने किसी जीएसटी रजिस्टर्ड पार्टी को सामान बेचते हैं तो उसकी डिटेल जीएसटी की कौन सी रिटर्न में दिखाई जाती है। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो जो जीएसटी की रिटर्न की अगर बात करें तो जीएसटी रिटर्न है वो हमारी जीएसटीआर 1 होती है। अगर इसमें बात करें हमारी जीएसटी रिपोर्ट की तो जीएसटी रिपोर्ट पर हम जाएंगे और जीएसटीआर 1 में उसकी डिटेल दिखाई जाती है। और 1 में इसका जो पॉइंट नंबर 1 होता है B two B four A four B four C six B six C के अंडर में उस इनवॉइस की डिटेल को शो करवाया जाता है ताकि हमारा जो कस्टमर है उसको आईटीसी मिल सके।
तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीन है भी जीएसटी टैक्स डिपॉजिट करवाने की ड्यू डेट यानी कि लास्ट डेट क्या होती है। तो दोस्तों इस पॉइंट पर आपसे कोई मतलब किसी भी टाइप की रजिस्ट्रेशन का नहीं पूछा जाता भी आप रेगुलर डीलर की बात हो रही है या फिर कंपोजिशन डीलर की बात हो रही है। तो अगर आपको इस टाइप के अगर डिटेल पूछी जाए भी जीएसटी टैक्स डिपॉजिट करवाने की ड्यू डेट क्या होती है, तो हम बात यहाँ पर करेंगे कंपोजिशन डीलर की और एक रेगुलर डीलर की। तो रेगुलर डीलर की अगर हम बात करें तो उसकी जो ड्यू डेट होती है, अगर मान लीजिए उसका लास्ट मंथ में कोई जीएसटी टैक्स की लाइबिलिटी उसकी बंद रही है, यानी कि जीएसटी टैक्स उसको जमा करवाना है, तो नेक्स्ट मंथ की 20 तारीख से पहले पहले उसको जीएसटी टैक्स डिपॉजिट करवाना जरूरी होता है। अगर इसके बाद में अगर डिपॉजिट करवाते हैं तो 18% के साथ इंटरेस्ट भी लगता है। अगर हम बात करें कंपोजिशन डीलर की, तो कंपोजिशन डीलर का अगर टैक्स बनता है तो उस टैक्स को वो जो उसका क्वार्टर एंड होता है, जैसे कि उसके मतलब क्वार्टरली रिटर्न वो फाइल करते हैं, तो क्वार्टर एंड के जो नेक्स्ट मंथ होता है उसकी 18 तारीख से पहले पहले उसको, यानी कि 18 तारीख उसकी लास्ट डेट होती है, तो 18 तारीख तक उसको अपना जीएसटी पेमेंट जमा करवाना होता है कंपोजिशन डीलर को। और रेगुलर डीलर की बात करें तो नेक्स्ट मंथ की 20 तारीख तक है जो ड्यू डेट होती है। क्वेश्चन नंबर चार, कंपोजिशन डीलर को कितना जीएसटी टैक्स पे करना होता है। तो दोस्तों इस पर हम थोड़ा सा आंसर है, इसको बिल्कुल डिटेल के साथ समझेंगे इसको। तो दोस्तों जो जीएसटी का, जीएसटी में जो कंपोजिशन डीलर होता है उसका रजिस्ट्रेशन अलग अलग टाइप हो सकता है। अब मान लीजिए कोई ऐसा कोई कंपोजिशन डीलर है जिसका रजिस्ट्रेशन मैन्युफैक्चरिंग में या फिर ट्रेडर्स का वर्क वो करता है, तो उसको एक परसेंट का टोटल जीएसटी टैक्स पेमेंट करना होता है, यानी कि उसको आधा परसेंट सीजीएसटी का और आधा परसेंट एसजीएसटी टैक्स के रूप में पे करना होता है। अगर कोई ऐसा कंपोजिशन डीलर जो रेस्टोरेंट की वर्किंग करता है तो उसको टोटल अपना पाँच परसेंट का टोटल जीएसटी पेमेंट करना होता है, उसको ढाई परसेंट सी जी एस टी का और ढाई परसेंट एस जी एस टी का। इसी प्रकार से अगर कोई कंपोजिशन डीलर है, सर्विस प्रोवाइडर है, तो उसको टोटल छः परसेंट का जीएसटी टैक्स पेमेंट करना पड़ता है, उसमें तीन परसेंट सी जी एस टी है और तीन परसेंट S G S T payment करनी पड़ती है। तो दोस्तों ये कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं जो हमारे से इंटरव्यू के टाइम में पूछे जाते हैं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो टैली सॉफ्टवेयर के बारे में तो नॉलेज रखते हैं, लेकिन ये जो छोटी-छोटी बातें हैं इनको इग्नोर कर देते हैं। तो मैं ऐसा नहीं करना, आप वीडियो को एंड तक पूरा कंप्लीट देखना, सारी बातें आपको समझ में आ जाएगी। तो क्वेश्चन नंबर पाँच में भी कंपनी में बिजनेस पर्पज़ के लिए कंप्यूटर खरीदा है तो कंप्यूटर का ग्रुप क्या होगा। तो दोस्तों क्वेश्चन थोड़ा सा अटपटा सा है, लेकिन आपको थोड़ा समझना है भी कंपनी में बिजनेस पर्पज़ के लिए कंप्यूटर खरीदा है तो कंप्यूटर का ग्रुप क्या होगा। अब मान लीजिए आपकी कोई कंपनी है, वो आपकी कंपनी मान लीजिए कपड़े की है, आप रेडीमेड जो कपड़ा परचेज करते हो, रेडीमेड कपड़े को आप सेल करते हो, तो आपने अपने बिजनेस के अकाउंटिंग को मेंटेन करने के लिए या अपना कोई रिकॉर्ड, पर्सनल रिकॉर्ड मेंटेन करने के लिए आपने कंप्यूटर खरीदा है, तो इसका ग्रुप हम क्या सेलेक्ट करेंगे। दोस्तों जैसा कि हम एक बार लेजर बनाते हैं, क्रिएट पर हम जाते हैं, लेजर पे जाएंगे और हमने यहाँ पे एक लेजर बना दिया कंप्यूटर का। तो दोस्तों हमने बिजनेस पर्पज़ के लिए खरीदा है तो इसका ग्रुप रहेगा फिक्स्ड असेट का, यानी कि हमने कोई इस ये गुड्स हमने कंप्यूटर परचेज तो कर लिया लेकिन हमने इसको रीसेल नहीं करना है क्योंकि ये हमारी एक प्रॉपर्टी बन चुकी है जिसे हम फिक्स्ड असेट बोलते हैं। इसका जो ग्रुप सिलेक्शन होगा सॉफ्टवेयर में वो फिक्स्ड असेट रहेगा। क्वेश्चन नंबर छः, भी कंपनी में ट्रेडिंग पर्पज के लिए कंप्यूटर खरीदा है तो कंप्यूटर का ग्रुप क्या होगा। तो दोस्तों जो छः नंबर क्वेश्चन है वो पाँच नंबर क्वेश्चन से थोड़ा सा मिलता जुलता जरूर है, लेकिन इसमें काफ़ी सारी चेंजिंग इसके आंसर में हो जाएगी। अब छः नंबर क्वेश्चन है भी कंपनी में ट्रेडिंग पर्पज के लिए कंप्यूटर खरीदा है। अब ट्रेडिंग पर्पज का मतलब हो गया दोस्तों भी अगर आपकी कोई दुकान है, आपका बिजनेस है, आप कंप्यूटर ही परचेज करते हो और कंप्यूटर ही सेल करते हो, यानी कि आपकी जो दुकानदारी है वो कंप्यूटर सेल परचेज की है, तो अब आपके लिए यहाँ पे कंप्यूटर एक लेजर न होने के बजाय अब एक स्टॉक आइटम बन चुका है, एक इन्वेंट्री बन चुकी है आपके बिजनेस की। तो इसको हम यहाँ पर अब लेजर में नया बनाने के बजाय इसको हम यहाँ से बनाएंगे स्टॉक आइटम में। अब यहाँ पर इसका हम आइटम बनाएंगे कंप्यूटर को लेजर में नया बनाने के बजाय इसको स्टॉक आइटम में अब गिना जाएगा क्योंकि ये हमारी बिजनेस की इन्वेंट्री है। तो इसके लिए अब इसका जो ग्रुप है कोई ग्रुप नहीं होगा, जबकि अभी एक इन्वेंट्री बन चुकी है। क्वेश्चन नंबर सात, किसी कंपनी ने आपका ब्याज पर TDS डिडक्ट किया यानी कि TDS आपका कटा है तो आप अपने बुक्स में TDS का ग्रुप क्या रखोगे। तो इसको क्वेश्चन को इस तरीके से भी बनाया जा सकता है, TDS का, उस TDS का लेजर किस नाम से होगा और उसका ग्रुप क्या रखा जाएगा। तो यानी कि किसी कंपनी ने, यानी कि आपकी कंपनी है, आपने किसी पार्टी से ब्याज लेना था, ब्याज की अमाउंट पाँच हज़ार रुपये से ज़्यादा की थी, तो जाहिर सी बात है उस पर TDS कटेगा। तो यानी कि आपका TDS कटा है तो इसकी एंट्री आप अपने बुक्स में उसका लेजर किस तरीके से बनाएंगे और उसका ग्रुप क्या रखेंगे, इसको भी हम बना के देखेंगे। तो दोस्तों इसके लिए जैसे हम क्रिएट पे जाएंगे, अब हमारा TDS कटा है इंटरेस्ट पे, तो एक तरीके से हमने ये गवर्नमेंट को एडवांस टैक्स है जो पे कर दिया। तो हम यहाँ पर एक लेजर बना देंगे एडवांस टैक्स ऑन इंटरेस्ट और यहाँ पर इसके ब्रैकेट में लिख देंगे TDS, यानी कि हम इस टाइप का तो एक लेजर क्रिएट कर देंगे एडवांस टैक्स ऑन इंटरेस्ट का। अब इसका जो ग्रुप सिलेक्शन की बात आती है तो इसका जो ग्रुप का जो सिलेक्शन किया जाएगा वो करंट एसेट में किया जाएगा। तो अब ग्रुप हमारे लिए पूछा तो इसका जो ग्रुप है वो करंट एसेट रहेगा अगर हमारा TDS कटा है तो। अब TDS आपका इंटरेस्ट पर भी हो सकता है, कमीशन पर भी हो सकता है, ब्रोकरेज पर भी हो सकता है, किसी भी रूप में अगर आपका TDS कटा है तो उसका आपको ग्रुप है जो करंट एसेट रखना है अपने सॉफ्टवेयर में। तो क्वेश्चन नंबर आठ, यदि आपने किसी कंपनी का ब्याज पर TDS डिडक्ट यानी TDS काटा है तो आप अपनी बुक्स में TDS का ग्रुप का क्या नाम रखोगे, इसके ग्रुप का सिलेक्शन क्या होगा। तो दोस्तों अब ये आठ नंबर क्वेश्चन भी सात नंबर क्वेश्चन से मिलता जुलता ही है, लेकिन इसमें काफ़ी आंसर में डिफरेंस हो जाएगा। सात नंबर तो था अगर आपका कोई TDS कटा है तो, और आठ नंबर ये है यदि आपने अगर किसी अदर पार्टी का TDS कटा है तो उसका लेज़र किस नाम से हो सकता है या उसका TDS का जो आपने TDS काटा है उसका ग्रुप क्या होगा। तो इसका लेज़र भी हम बना के देखेंगे। तो इसका लेज़र बनाने के लिए हम लेज़र पर जाएंगे। अब ये हमारा हमारे लिए एक लायबिलिटी बन चुकी है, क्योंकि हमने TDS डिडक्ट तो कर लिया कस्टमर से, तो TDS ले लिया, लेकिन इसको गवर्नमेंट को अभी डिपॉजिट करवाना है, तो हमारे लिए एक लायबिलिटी बन चुकी है। तो हम यहाँ पर लिखेंगे भी TDS पेबल ऑन इंटरेस्ट। तो हमने इस नाम से तो हम इसका लेज़र क्रिएट करेंगे और अब इसका जो ग्रुप है वो हम सेलेक्ट करेंगे ड्यूटीज एंड टैक्सेस का। तो जैसे हम ड्यूटीज एंड टैक्सेस को सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ से पूछा जाएगा टाइप ऑफ ड्यूटी टैक्सेस, तो इसमें हम सेलेक्ट करेंगे यहाँ से TDS को, और TDS के बाद में यहाँ पर आपको नेचर ऑफ पेमेंट है जो सेलेक्ट करनी पड़ती है। तो दोस्तों TDS की एंट्री टैली सॉफ्टवेयर में किस प्रकार होती है इसका भी वीडियो मैंने इस चैनल पर अपलोड किया हुआ है, आप उसे देख सकते हो। उस वीडियो का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, ऊपर आपको आई बटन पर भी मिल जाएगा, तो आप उस एंट्री को भी जरूर देखिए भी TDS की एंट्री सॉफ्टवेयर में किस प्रकार होती है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो ये रहेगा भी ड्यूटीज एंड टैक्सेस हम रख सकते हैं, या फिर अगर आपने कोई जर्नल एंट्री सिंपल करी है तो आप इसको करंट लायबिलिटीज में भी रख सकते हो, यानी कि आपकी ये दोनों तरफ से ये लायबिलिटीज ही है। क्वेश्चन नंबर 9 है भी TDS को ऑनलाइन जमा करवाने के लिए किस प्रकार के रजिस्ट्रेशन की ज़रूरत होती है। तीन ऑप्शन आपके सामने है, पैन कार्ड की, जीएसटी नंबर की या फिर टेन नंबर की। तो दोस्तों हमें जब जीएसटी अगर TDS अगर हमें ऑनलाइन डिपॉजिट करवाना होता है तो हमें 3 नंबर ऑप्शन यानी कि 10 नंबर की ज़रूरत पड़ती है। जीएसटी टैक्स डिपॉजिट कराने के लिए हमारे पास जीएसटी नंबर होना चाहिए, इनकम टैक्स पेमेंट करने के लिए हमारे पास पैन कार्ड होना चाहिए। तो अगर हमने TDS किसी कस्टमर का हमने काटा है, किसी कंपनी का TDS हमने काटा है, तो उसे ऑनलाइन जमा भी करवाना होगा, तो इसके लिए 10 नंबर हमारे पास होना कंपलसरी है, यानी कि 3 नंबर ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो क्वेश्चन नंबर 10, बिजनेस में से पर्सनल यूज के लिए पैसे निकाले गए हैं, इसकी सही एंट्री क्या होगी। तो दो ऑप्शन आपके सामने है। पहली जो एंट्री आ रही है वो general expenses account debit to cash, या सेकंड ऑप्शन है drawings account debit to cash. तो दोस्तों अब ये जर्नल एक्सपेंसेस यानी कि क्वेश्चन पूछा जा रहा है पर्सनल यूज के लिए, यानी कि जो कंपनी है उस कंपनी के मालिक ने अपने घर के लिए दुकान में से पैसा निकाला है, तो ये कोई बिजनेस का खर्चा नहीं है, ये उसका पर्सनली खर्चा है। तो इसके लिए इसका जो 2 नंबर पॉइंट है इसका सही आंसर हो जाएगा drawings account debit to cash. अब अगर यहाँ पर ड्राइंग्स की जगह अगर capital account debit to cash है तो भी वो एंट्री बिल्कुल सही है। अगर ये जर्नल एक्सपेंसेस होता भी बिजनेस पर्पज़ के लिए बिजनेस में से पैसे निकाले गए हैं, जैसे कोई खर्चा किया है, तो ये journal expenses account debit to cash हो सकता था। अब ये जो पैसा बिजनेस पर्पज़ के लिए नहीं निकाला, उसने पर्सनली यूज के लिए निकाला है, तो ये drawings account debit to cash. तो इस प्रकार की एंट्री सेकंड ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे आज की इस वीडियो के 10 थोड़े से एडवांस लेवल के क्वेश्चन जो कि अक्सर इंटरव्यू में पूछे जाती हैं। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। वीडियो कैसी लगी आप ये हमें कमेंट करके भी ज़रूर बताना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।